हेलो फ्रेंट्स मैं हमेशा अपने दोस्तों से, अपने यारों से, अपने करीबी लोगों से, रिष्टिदारों के बीच में सुनता हूँ कि हमको रातों को नींद नहीं आती, देर रात तक जगते रहते हैं, फिर लेट सुबह उठते हैं, ठक जाते हैं कोशिश करते हैं सर, हम सोने के लिए लेकिन हम तो नींद नहीं आ पाती, इसके लिए नेट्फ्लिक्स में, यूट्यूब वीडियो देखने में, और कई सारे चीजों में, पबजी में, वीडियो गेम खेलने में, हमारा मन को अठका देते हैं, और हम सो नहीं पाते हैं और मुझे पुरा यकीन है कि आप में से कई सारे लोग होंगे जिनके साथ ये होता होगा है ना आपका मन आपको सोने नहीं देता है तो कहते हैं एक दिन में भागता है और रात में जाकता है ये मेरा बावला मन सुनता नहीं है, सोने नहीं देता है तो ये वीडियो आप सभी लोगों के लिए एंड तक देखिएगा ठीक है मेरा नाम प्रजेश ट्रॉसकी है मैं एक टीचर हूँ, मैं ट्रेनर हूँ और एक लाइफ कोच हूँ दोस्तों मेरे इस यूट्यूब वीडियो को आप सब्सक्राइब कीजिए मेरे इस चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए चैनल का नाम रखा है मैंने गुरू है, शुक्र है चलो हम वाफिस से उसी टॉपिक में आते हैं मुझे नींद ना आए, मुझे चेन ना आए कि क्या हो रहा है मेरे साथ मेरे दूस्ता हमारे मन में दिन भर में कहते हैं कि एक रिसर्च हुआता, तो मैंने एक जगा पढ़ा था कि दिन भर में, चोबीस घंटे में हम सब के अंदर साट से असी अजार के करीब बहुत सारे खैलाद आते हैं इसमें से कुछ खैलाद जो होते हैं जो thoughts होते हैं, वो unresolved होते हैं वो unresolved होने के वैसे हमारे दिमाग में घुमता रहता है, घुमता रहता है उस tension से हम रात को सो नहीं पाते हैं यह सबसे बड़ा reason है तो करना क्या चाहिए? solution क्या है? यह सबसे important चीज़ है ध्यान से सुनियेगा, बहुत ही भैतरीन solution है और मैंने कई सारों लोगों पर मैंने यह solution अपना के देखा और इसका एक बहुत ही अच्छा result हम सब को आया है simple सी बात है दोस्तों मैं एक handwriting expert हूँ तो हम handwriting में यह कहते हैं कि जबी भी हम कुछ लिखते हैं तो यहां वो सब चीज धिमाग से निकल कर कहजस पे आने से मन डरलैक्स होता है तो करना क्या चाहिए simple सी एक diary लीजिए और दिन भर में क्या हुआ उसको लिखते जाए रात को बरापर सोने के पहले 10 मिनिट हम दुनिया बर के मुबाइल फोन खिलने में वीडियो गेम खिलने में यह सब चीजों में हमारे पास वक्त है क्या हमारे पास 10 मिनिट नहीं होगा सिर्फ इतनी से एक्टिविटी करने के लिए जिससे आपको नींदा सके simple हैं बस आपको एक किताब लेनी है एक लोडाईरी लेनी है और लिखते जाना है कि धिन बर में क्या होँ क्या अच्छा होँ, क्या बुरा हो बस scribble करते जाए जरूरी नहीं अच्छ हैंड रैटिंग में लिखने कि ऐसा लिखते, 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 लिखते यहां से सब चीज निकल कर आपके किताब में आ जाएगी, मैं आपको guarantee देता हूँ, पूरा मन शान्त हो जाएगा और आपको जल से जल नीद आ जाएगा, एक एक बंदा, एक लेडी थी, जो counseling के लिए मेरे पास आई थी, तो मैं उनसे handwriting ले रहा था, तो बिचारे लिखते लिखते लिखते, अपने life के बारे में रोने लग गई, रोने लग गई, रोते रोते उसके पूरे कागस में, आसू गिरते गए, गिरते गए, गिरते गए, और आसू गिरते, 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 क्या हो रहा था, वो साफ हो रहा था, पुरी handwriting साफ होते जा रही थी, उसके जिंदगी से सब चीजे, मन में सब चीजे साफ होते जा रही थी और पूरा लिखकर होने के बाद उनका कागस मैंने फाड़ कर भेक दिया मेरे दूस्तों कितना बड़िया काम है यह लिखेगा रोज रात तो कहते हैं कि आपके लाइफ में अगर पांच से छे प्रॉब्लम से बस आप देखेंगे ना इसमें से पहला और दूसरा प्रॉब्लम अभी का नहीं है आने आले आट-दस सालों के बाद के जिसकी चिंता अभी से आप कर रहे हैं तो पहला और दूसरे को रॉंग कर दीजे चुकडी मार दीजे तीसर और चवता तो साक्षाद ब्रह्मा के बाद इसका सलूशन नहीं है तो बचे कितने दो बस सॉल कीजे तो इसके लिए बहुत इंपोर्टन सलूशन है थिंक इट इंक इट डू इट और रिव्यू इट सोचिए लिखिए करिए और रिव्यू कीजे बस थैंक यू फूर वाचिंग दिस वीडियो यह सलूशन मैंने आपको दे दिया इसी सिलसले को लेकर इसी मसले को लेकर एक और वीडियो में के साथ मैं आपके सामने आऊंगा इस वीडियो को लाइक कीजे शेर कीजे एक कमेंट कीजे थैंक यू सो मच